हेलो एवरीवन, हम अष्टांग हृदय सूत्र स्थान का Chapter 6 पढ़ रहे थे। उसमें हमने लास्ट lecture में मांस वर्ग तक पढ़ लिया था। अब हम शाक वर्ग से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो शाक मतलब जो सब्जियां होती हैं उनके बारे में। शाकम पाठा षठी सुषा सुनिश्रण सतिनजम त्रिदोषग्नम लघुग्राही स राजशवक वास्तुकम। तो कौन कौन सी सब्जियां मतलब कौन कौन सी चीज़ों का हम शाक के रूप में यूज़ करते हैं। पाठा, षठी, सुषा मतलब कासमर्द, सुनिश्रण चौपत्तिया, सूतिनज, राक्षवक, बथुआ, ये सभी कैसे होते हैं? त्रिदोष शामक, ठीक है, कि वात पित्त कफ तीनों को कम करते हैं, ये लघु होते हैं और ग्राही होते हैं। इन सब के बारे में ना आप, आप आगे जब द्रव्य गुण Subject पढ़ोगे उसमें आप इनको डिटेल में पढ़ोगे, ठीक है, सारी चीज़ों को। तो इसमें कौन कौन से आते हैं? पाठा, षठी, सुनिश्रण, सुषा, तीनी, राजशवक और बथुआ। त्रिदोष शामक होते हैं, लघु होते हैं और ग्राही होते हैं। अब सबके बारे में अलग अलग। सुनिश्रण, सुनिश्रणो अग्निकृद वृक्षस्तेषु। सुनिश्रण मतलब जो चौपत्तियाँ, चौपत्तियाँ तो चार पत्तियाँ होती है, वो क्या होता है? सभी शाकों में अग्निवर्धक, जठराग्नि को बढ़ाते हैं, मतलब हमारा डाइजेस्टिव पावर अच्छा करते हैं और वीर्यवर्धक है, ठीक है। राजशवक कैसा होता है? राजशव परम परम ग्रहणी अर्शो विकारग्नम। राजशवक ग्रहणी रोग और अर्श रोग। ग्रहणी मतलब जो आईबीएस होता है ना, इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम, और अर्श मतलब पाइल्स, इनमें अच्छा होता है कि मतलब राजशवक खाने से ये डिसीज ठीक होती है। फिर है वास्तुक। वर्चो भेदी तो वास्तुकम। वर्चो, वर्च मतलब क्या होता है? मल, और भेदी मतलब मल को तोड़ता है, मतलब अतिसार करता है। बथुआ का साग बंधे हुए मल का भेदन कर निकालने में उत्तम होता है। मतलब किसी को कॉन्स्टिपेशन हो रहा है और अगर हम उसको बथुआ का साग देते हैं तो उसका मोशन इजीली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आता है काकमाची। हंति दोष त्रयम कुष्ठम कुष्ठम रश्या स उष्णा रासायनी काकमाची सरासर्व्या, ठीक है। काकमाची का साग क्या होता है? तीनों दोष का शमन करने वाला होता है। कुष्ठ स्किन डिसीज को नाश करता है, वीर्यवर्धक है, उष्ण वीर्य वाला रसायन गुण से युक्त है, सर है और स्वर यंत्र के लिए हितकर होता है, ठीक है। तो काकमाची तीनों दोषों का शमन करता है, कुष्ठ का मतलब जो स्किन डिसीज है लेप्रोसिस को ठीक करता है, वीर्यवर्धक है, उष्ण वीर्य है, रसायन है, ठीक है, रसायन का काम करता है, और स्वर यंत्र मतलब जो हमारा लेरिंग्स होता है ना उसके लिए अच्छा है। उसके बाद आता है चांगेरी ती पत्तियाँ। ये तो आप लोगों ने आपके आसपास देखा होगा, छोटी छोटी पत्तियाँ होती है, उसमें तीन पत्तियाँ आपस में जुड़ी रहती है, थोड़ी सी खट्टी सी लगती है, ठीक है। चांगेरी अम्ल अग्नि दीपनी ग्रहणी अर्शो अनिल श्लेष्म हितोष्णा ग्रहणी लघु। क्या होती है? स्वाद में अम्ल, इसका रस कैसा होता है? अम्ल रस मतलब खट्टा होता है। अग्नि को बढ़ाती है, ग्रहणी अर्श वात विकार कफ विकार मतलब वात कफ शामक है, ठीक है ये।
उष्णवीर्य मल को बांधने वाली और लघु होती है, ठीक है। अम्ल रस है, वात कफ शामक है, अग्नि को बढ़ाएगी, अर्श, ग्रहणी और वात विकार, तो जितनी भी वात वात से व्याधियाँ होती है ना, जॉइंट पेन वगैरह जो भी है, उनको ख़त्म करती है। उष्णवीर्य वाली होती है, मल को बांधने वाली होती है। मतलब किसी को लूज मोशन होता है, किसी को मोशन ज़्यादा ही इजीली क्लियर हो रहे हैं, लेकिन उसको अपने को कंट्रोल करना है तो मल को बांधने का काम करती है और लघु होती है। फिर पटोल आदि शाक के बारे में कि इसमें सारी शाक का बताया है और वो कौन से रस वाले थे। पटोल सप्तला अरिष्ट सांग्रिष्टा अल्वगुजा अमृता वेत्राग्र बृहति वासा कुतीली तिलपर्णिका मंडुक पर्णिक कर्कोटक कारवेल्लक कारवेल्लक परपटा नाड़ी कलाई गो जिह्वा वार्ताकम वन तिक्तकम करीरम कुलकम नंदी कुचेला सकुलादनी कट्टिलम केबुकम शीतम स कोशातकी कर्कशम तिक्तम पाके कटु ग्राही वातलम कफ पित्तजित। तो कौन कौन सी सब्जियां होती है? पटोल, सप्तला, अरिष्ट मतलब नीम, सांगिष्टा, अवलकुचा, अमृता, बृहति, वेत्राग्र, वासा, कुंतिल, तिलपर्णिका, मंडुकपर्णिक, कर्कोटक, कारवेल्लक, परपट, नाड़ी, कलाय, गोजिह्वा, वार्ताक, वन तिक्तक, करीर, कुलक, नंदी, कुचला, सकुलादनी, कठिलक और केबुक, कोशातक, कर्कस, ठीक है। इन सब इन सब का हम यूज़ काय में करते हैं? शाक के रूप में, ठीक है। इनमें अपन नॉर्मली सुनने में आता है परवल आता है, भट्टा, ठीक है, बृहति ना एक तरह का भट्टा मतलब बैंगन होता है, ठीक है। करेला, कारवेलक, मटर, कलाय, ठीक है, और बस, ठीक है। बाकी ये कुछ होती होगी सबकी जगह, सबके यहाँ पे अलग अलग बोलते हैं उनको। तो ये कैसी होती है? शीत वीर्य, ठीक है, वीर्य में शीत ठंडी होती है, तिक्त रस होता है इनका, कटु विपाक होता है, मल को बांधने का काम करती है, वात कारक और कफ पित्त शामक। तो ये सब वात को बढ़ाती है और कफ और पित्त का शमन करती है, ठीक है। चांगेरी क्या करती है? वात वात कफ का शमन करती थी। तिक्त रस, कटु विपाक, शीतवीर्य, मल को बांधने वाला, वातवर्धक और कफ पित्त शामक। इसके बाद परवल। परवल के बारे में तो आप लोगों ने सुना होगा। परवल कैसी होती है? हृदयम हृदयम पटोलम क्रमी क्रमिनुस्वाद स्वादु पाकम रुचिप्रदम। हृदय के लिए हितकर है, कृमिनाशक है, मधुर विपाक वाली होती है और भोजन के प्रति रुचि को उत्पन्न करती है, ठीक है। तो परवल क्या हृदय के लिए अच्छी होती है। जो हार्ट डिसीज वाले पेशेंट है ना, उनको परवल खाना चाहिए। अगर पेट में कृमि वर्म हो रहे हैं तो उसके लिए अच्छी है, मधुर विपाक है और भोजन में रुचि उत्पन्न करती है। किसी को खाना खाने का मन नहीं कर रहा है तो उसको हम पटोल का साग खिला सकते हैं, ठीक है। बृहति द्वय, ठीक है, बृहति द्वय मतलब बृहति और कंटकारी, ठीक है।
ये ना दशमूल है ना, दशमूल आपने सुना होगा या फिर आप आगे सुनोगे, दशमूल के अंदर आते बृहति कंटकारी, ये वातशामक होती है, ठीक है। तो क्या करती है बृहति, बृहति और कंटकारी? पित्तवर्धक है, जठराग्नि को प्रदीप्त करती है, मल भेदक है और वातनाशक है। तो पित्त को बढ़ाएगी, वात को कम करेगी, मल का भेदन करेगी और अग्नि को बढ़ाएगी, ठीक है। उसके बाद आता है अडूशा। अडूशा मतलब वासा, ठीक है। वृश्यम तो वमिका वमिकाशग्नम रक्त पित्त हरम परम। अडूसा के पत्तों का शाक वमन, कास और रक्त पित्त। जो वासा है ना वो रक्त पित्त की बेस्ट मेडिसिन है, ठीक है। आप जब चरक चिकित्सा स्थल में रक्त पित्त पढ़ोगे वहाँ पे वासा घृत, तो वासा के बहुत सारे यूज़ बताए। कास में भी हम वासा अवलेह का यूज़ करते हैं, ठीक है। मतलब च्यवनप्राश जैसा बनाते हैं, जैसे च्यवनप्राश आंवले का बनता है वैसे वासा अवलेह वासा से बनता है। और उसको हम अगर देते हैं ना कास, जिसको बहुत ज़्यादा खांसी वगैरह हो रही है तो उसके लिए अच्छा है, और वमन में भी, ठीक है। फिर आता है कारवेल्लक। कारवेल्लक मतलब करेला। कारवेल्लम स कटुकम दीपनम कफ जीतपरम। सबको पता है करेला कटु रस होता है, ठीक है। अग्नि को बढ़ाता है और कफ का शमन करता है। बैगन वातार्कम कटु तीक्ष्ण उष्णम मधुरम कफ वातजित सशारम अग्नि जननम हृदयम रुचि अपित्तलम। दो प्रकार के होते हैं, कटु होता है, कटु तिक्त होता है और एक होता है मधुर, ठीक है। मतलब कटु तिक्त रस वाला एक अलग होता है, एक होता है मधुर रस वाला। तो दोनों प्रकार के बैंगन उष्णवीर्य, कफ वात को शमन करने वाला, ठीक है। क्षार अंश होता है, कुछ जठराग्नि को बढ़ाते हैं, हृदय के लिए हित करे, रुचि करने वाले और पित्त को बढ़ाने वाले होते हैं, ठीक है। तो बैंगन अपन देखा ना, कुछ बैंगन ऐसे कड़वे निकल जाते हैं, तो वो कटु और तिक्त रस वाले, और कुछ मधुर जो नॉर्मली हम लोग खाते हैं, ठीक है। कफ वात को शमन करते हैं और पित्त को बढ़ाते हैं। फिर है करीर। करीरम आध्मान करम कषायम साधु तिक्तकम। करीर आध्मान कारक है, कषाय मधुर और तिक्त रस होता है। तोरई और बाकुची कोशातकी अवल गुज को भेदनी व अग्नि दीपनम। कोशातकी और अवल गुज मतलब तोरई और बाकुची कैसी होती है, मल का भेदन करने वाली और अग्नि को बढ़ाने वाली होती है। तंडुली चौलाई का साग। तंडुलियों हिमो रुक्ष स्वादु पाक रसो लघु मद पित्त विष विषा विष अश्रग्न। अश्र मतलब क्या होता है, रक्त। हमने कहा रस रसाश्रक, अश्रक मतलब रक्त। शीतवीर्य होती है, रुक्ष रस विपाक में मधुर होती है, लघु होती है। मदात्य रोग, पित्त विकार, विष विकार, रक्त विकार का नाश करती है, ठीक है। पित्त और रक्त शामक होती है तंडुली शाक। मदात्य रोग में, विष विकारों में, मतलब जितनी भी उष्ण चीज़ें हैं ना, उनसे होने वाली डिसीज को कौन ठीक करता है, तंडुलिया।
उसके बाद आता है मुंजातक मतलब कंद। मुंजातम वात पित्तजित स्निग्धम शीतम गुरु स्वादु ग्रहणम शुक्र कृतपरम। वात वात पित्त शामक है, ठीक है। स्निग्ध होता है, शीत गुरु स्वादु मधुर और पुरुष के शरीर को पुष्ट करने वाला शुक्रवर्धक है। अब ना आप लोग सोच रहे हो इतना सारा कैसे याद करेंगे, तो इन सब चीज़ों को ना एक दो बार बस ऐसे पढ़ने से, ताकि अगर ऐसे तो आता नहीं इतना अलग से कुछ एक वर्ग के बारे में स्पेसिफिक पूछते हैं, अलग अलग मेडिसिन मतलब अलग अलग शाक के बारे में या फिर अलग अलग मांस के बारे में नहीं पूछते। तो एक दो बार अगर आप लोग पढ़ोगे तो नहीं, अगर बाई चांस आ जाता है तो लिखने के लिए कुछ तो होता है, जैसे हम लिख सकते हैं कि अग्नि को बढ़ाएगा, शरीर को पुष्ट करेगा, ऐसी चीज़ें तो कॉमन है, उनको तो हम लिख ही सकते हैं। फिर है पालक का शाक। गुरुवी सरा तो पालक क्याम, गुरु होने के कारण देर से पचता है, ठीक है ना, डाइजेशन में थोड़ा टाइम लगता है इसको। मल का भेदक है और देश भेद से स्वाद भेद भी जगह जाता है, मतलब अलग अलग तरह का अलग अलग टेस्ट आता है। उसके बाद आता है उपोदिका मतलब पोई का शाक। मध्यग्नि च उपोदिका, यह भी गुरु सर गुणों से युक्त है और मद का नाश करती है। मद मतलब नशा एक टाइप का, ठीक है, उसका नाश करती है। उसका आता है चंचू का शाक। पालक्यावत स्मृतम चंचु सतु संग्रहणात्मकम संग्रहणात्मकम, ठीक है, सामान्य गुण पालक के समान है, ठीक है, जो पालक वाला था सर मद का नाश करने वाला, नहीं वो तो ऊपर दिखा था। पालक क्या था, गुरु देर से पचने वाला, मल का भेदन करने वाला, ठीक है, और विशेषकर क्या होता है, ग्राही होता है। इसके बाद आते हैं विदारी कंद। विदारी कंद विदारी वा पित्तग्नि मूत्रला स्वादुशीतला जीवनी ब्रहणी कंठ्या गुरुवी वृषा रसायनम। वात कफ का शमन करने वाली होती है, वात पित्त का सॉरी वात पित्त शामक है, मलमूत्र को निकालने वाली, मधुर शीतवीर्य जीवनीय शक्ति वाली, स्वास्थ्यवर्धक, कंठ के लिए हितकर, पाचन में गुरु वीर्यवर्धक और रसायन। विदारी ना रसायन में यूज़ करते हैं, तो मधुर मधुर वी मधुर रस, शीत वीर्य, मधुर विपाक, कंठ के लिए अच्छी, पाचन में गुरु वीर्यवर्धक, जीवनीय शक्ति वाली, ये सब चीज़ें क्या है विदारी। जीवंती भी एक तरह से हम रसायन में यूज़ करते हैं। चक्षुषा सर्व दोषग्नि जीवंती मधुराहिमा, ये दृष्टि के लिए हितकर है, त्रिदोष शामक है और मधुर और शीतवीर्य है। कुष्मांड मतलब कद्दू, कद्दू और उसके जैसी चीज़ें दूसरी। कुष्मांड तुम्ब कांगलिक करकोर एरवारुक तिंडी तिंडिसम तथा त्रपुश्चिनाक चिनाक चिर भट्टम कफातकृत भेदी विष्टम्भे अभिसंधि साधु पाक रसम गुरु। कुष्मांड तुम्ब कलिंग कर, करकार मतलब खरबूजा, तरबूज, ककड़ी, खीरा, ये सब आएगा इसमें, ठीक है। उर्वारु टिंडिश मतलब टिंडे, त्रपुश, तिनका, त्रिभट, ये सब ना ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, कद्दू, टिंडा, इन सब के अलग अलग भेद है। तो ये क्या होता है, वात कफ को बढ़ाने वाले होते हैं, ठीक है। वात और कफ को बढ़ा रहे हैं मतलब क्या करेंगे, पित्त का शमन कर, शमन करेंगे। मल भेदक है, विष्टम्भी, अभिसंध, विपाक और रस में मधुर और गुरु होते हैं।
फिर अकेले अकेले इन सब के गुण। तो कुष्मांड क्या होता है? वल्ली फलानाम प्रवरम कुष्मांडम वात पित्तजित बस्ती शुद्धिकरम वृक्ष। लता इसकी बेल होती है, ठीक है। तो क्या होता है कुष्मांड? लता में फलने वाले उक्त सभी फलों में कुष्मांड उत्तम है। अपने अभी उत्तम जितने में देखे ना, कुष्मांड, तरबूज, खरबूजा, इन सब इन सब में सबसे श्रेष्ठ कौन है? कद्दू। क्या करता है? वात पित्त का शमन करता है, बस्ती को शुद्ध करता है, बस्ती मतलब यूरिनरी ब्लेडर को, ठीक है, और वीर्य को बढ़ाता है। त्रपुष बड़ा खीरा, क्या बड़ा खीरा सॉरी, त्रपुषम तो अतिमूत्रलम, अधिक मूत्र कारक होता है, ठीक है। जिसको डिसयूरिया हो रहा हो, एन्यूरिया हो रहा हो, उनके लिए हम त्रपुष अच्छा है। फिर तुम्बा, तुम्बा लौकी, तुम्बम वृक्षतरम ग्राही कलिंग एरवारु एरवारु रुचिभ्रट एरवारु चिभ्रटम बालम पित्तहरम शीतम विद्यात पक्वम अतोन्यथा। तरबूज, ककड़ी और ये क्या है कलिंग, ये सब भी एक टाइप की ककड़ी का भेद होगा। ये सब वृक्ष और मल को बांधने वाले होते हैं। जितनी भी वृक्ष चीज़ें है ना वो मल को बांधने वाली होती है, ठीक है। ऊपर कहे गए फल जब जब तक बाल मतलब मुलायम रहते हैं तब तक इनका गुण पित्तनाशक होता है, ठीक है। जब छोटे रहते हैं वो, मतलब अभी नया नया आया, छोटा ही है, ज़्यादा पका नहीं है, तो वो क्या होता है पित्तशामक और शीतवीर्य। और जब ये पक जाता है तो पित्तकारक और उष्णवीर्य होते हैं। इसलिए इनको हम कच्चा और जितना मुलायम सॉफ्ट रहे उतना अच्छा हम खाने में प्रेफर करते हैं, ठीक है। फिर है शीर्णव्रंत फल शाक, ठीक है, जो शाक अपने डंठल से अलग हो गया। शीर्णव्रंतम तो सशारम पित्तलम कफातजित रोचनम दीपनम हृदयम अष्ठिला आनाह आनाह अनु अनुतलघु। तो जो शाक अपने डंठल से अलग हो गए हैं वो क्या होते हैं, खारापन लिया मतलब अम्ल रस मतलब क्षार भी होता है इनमें, ठीक है, क्षार मतलब अल्कलाइन होते हैं, ठीक है, लवण रस। पित्तकारक कफ वात का शमन करने वाले, तो क्षार है तो पित्त को तो बढ़ाएगा और वात कफ का शमन करेगा, ठीक है। रुचिकारक जठराग्नि को बढ़ाने वाले, हृदय के लिए हितकर, वात अष्टिला और आना रोगों का नाश करते हैं। अब वात अष्टिला क्या होता है, एक मूत्राघात का भेद है, ठीक है। मतलब जब हम मूत्राघात को किससे कोरिलेट करेंगे, रिटेंशन ऑफ यूरिन से, ठीक है, तो उसके लिए उसका एक टाइप है। फिर है मृणाल आदि, मतलब जो कमल और इन सब के भेद है ना उनके बारे में बताया। मृणाल बीज शालुक कुमुद उत्पल कंदकम नंदी माशक के कले नंदी माश के लुट श्रृंगाटक शेरुकम क्रोंचादनम कलोड कलोड्यम च वृक्षम ग्राही हिम, हिम, हिमम गुरु। ये सारी वो चीज़ें जो तालाब में उगती है, ठीक है। मृणाल बीज शालुक कुमुद उत्पल नंदी माशक केलूट श्रृंगाटक कसेरु क्रोंचादन और कलोड्य। तो ये क्या होती है, वृक्ष होती है, ग्राही मतलब मल को बांधने वाली होती है। जितनी भी वृक्ष चीज़ें वो मल को बांधने वाली होगी। कुछ कुछ एक्सेप्शन हो सकता है लेकिन मैक्सिमम टाइम तो ऐसे ही होगा। शीतवीर्य है और गुरु है, देर से पचने वाली, ठीक है। उसके बाद आती है कलमबादी का वर्णन।
कलम्ब नालिकामार्षक कुटिंजर कुतुम्बकम चिल्ली लटवाक लोणिका कुरुटक गवेदुकम जीवंत झुंझुन एडगजम एव शाक सुवर्चला आलुकानि च सर्वाणि तथा शुप्यानि लक्ष्मणं स्वादु वृक्षं स लवणं वातश्लेष्मकरं गुरु शीतलं षष्ठवीणमूत्रं प्रायो विष्टम्भ्य जीर्यति स्विन्नं निष्पीडितरसं स्नेहाढ्यं नातिदोषणम्। कदम्ब नलिका मार्श कुटिंजर कुतुम्बक चिल्ली लटवाक लोणिका कुटुरक गवेधुक जीवक जीवंती झुंझु एडगज यवशाक सुवर्चल सभी प्रकार के आलू और सभी प्रकार के वे अन्न जिनकी दालें बनाई जाती हैं और लक्ष्मणा, ये सब क्या होते हैं? स्वाद में मधुर, रुक्ष, लवण रस युक्त होते हैं, ठीक है, मतलब मीठे भी होते हैं और नमकीन भी होते हैं। और क्या करते हैं? वात कफ कारक होते हैं, ठीक है, वात और कफ को क्या करते हैं? बढ़ाते हैं। देर से पचने वाले, शीतवीर्य, मलमूत्र को निकालने वाले और प्राय देर से पचते हैं। गुरु होते हैं इससे देर से पचेंगे, मलमूत्र को इजीली निकाल रहे हैं क्योंकि ये इनमें मधुर रस भी है, लवण रस है, सर का सरता कारक मतलब चल गुण होता है इनमें लवण रस में। यदि इन्हें उबालकर इनका रस निचोड़कर घी या तेल में भून भली भांति भून लिया जाता है तो दोष कारक नहीं होता। नॉर्मली ये वात पित्त को, वात कफ को बढ़ाते हैं, लेकिन अगर इनको उबाल कर इनका रस निकालें और फिर जो बचा हुआ भाग है उसको अगर हम घी या तेल में फ्राई कर लें तो ये वात पित्त को, वात और कफ को नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है। अब इनमें से अलग अलग कुछ के बारे में पढ़ेंगे। चिल्ली शाक, लघु पत्रा तो या चिल्ली सा वास्तु क्षमावता। चिल्ली नामक शाक दो प्रकार के होते हैं, बड़े पत्ते वाला और छोटे पत्तों वाला। इनमें से दूसरे के गुणधर्म बथुआ के समान होते हैं, ठीक है, मतलब जो छोटे पत्तों वाला होता है वो। फिर आता है तरकारी आदि शाक। तरकारी वरुणम स्वादु तिक्तकम कफवातजित। तरकारी तथा वरुणा के कोमल पत्तों एवं फलों का शाक मधुर, तीतापन लिया और कफवात का शमन करने वाला होता है, ठीक है, किसका? तरकारी का। उसके बाद आता है पुनर्नवा एवं काल शाक। वर्षाभ्यो कालशाकम च सशारम कटुतिक्तकम दीपनम भेदनम हंति कर शोफ कफानिलम। दोनों प्रकार की पुनर्नवा, छोटी और बड़ी, ठीक है, रक्त पुनर्नवा और श्वेत पुनर्नवा होती है। तथा काल शाक कुछ खारा मतलब अम्ल रस, सॉरी खारा मतलब नम लवण रस होता है या फिर क्षार। स्वाद में कटु और तिक्त रस होती है, अग्नि को बढ़ाने वाली, मल का भेदन करने वाली, दूषी विष, शोफ, कफ वात विकारों में अच्छी होती है, ठीक है। करंज दीपन कफातग्न क्षीर बिल्व अंकुरासरा। करंज के कोमल पत्ते अंकुरों का शाक अग्नि को बढ़ाता है, कफ वात का नाश करता है, मल की रुकावट को दूर करता है। तो हमने इतनी सारी चीज़ें देखी, उनमें बहुत सारी चीज़ें कॉमन है। कफ वात को शमन करने वाली, अग्नि को बढ़ाने वाली और मल की रुकावट को दूर करने वाली। शतावरी, शतावरी अंकुरा तिक्ता वृक्षा दोष त्रयापहा। तिक्त रस होती है, वीर्यवर्धक है और तीनों दोषों का विनाश करती है, ठीक है। कौन? शतावरी।
वंशकरीर, वृक्षो वंशकरीरस्तु विदाही वात पित्तनम। बांस के नए अंकुर या का शाक शतावरी के अंकुरों की भांति बांस के भी अंकुर निकलते हैं, ठीक है। इनका भी शाक अचार मुरब्बा बनाया जाता है, ठीक है। बांस जो होता है ना, बैम्बू, उसके कुछ अंकुर होते हैं, उनका यूज़ करते हैं, ठीक है। नेपाल में इनके अचार का अत्यंत प्रचार है, यहाँ वहाँ इसे तामा कहते हैं, ठीक है। किस होता है? रुक्ष विदाह कारक और वात पित्त कारक होता है, वात पित्त को बढ़ाता है, तो मतलब कफ दोषों का शमन करेगा, ठीक है। फिर है पत्तूर। पत्तूरे पत्तूरो दीपन तिक्त प्लीहा अर्श कफातजित। अग्नि को बढ़ाएगा, तिक्त रस है, कफवात का शमन करने वाला, और प्लीहा विकार और अर्श विकार। प्लीहा मतलब स्प्लीन, और तो स्प्लीन से रिलेटेड जितनी भी डिसीज है, और अर्श मतलब पाइल्स, ठीक है। कास मर्द, कृमि काश कफोत्क्लेदम कास मर्दो जयसरा। कृमि, कास रोग, कफ विकार, शरीर में उत्क्लेद गीलापन, उन सबको शमन करता है। कौन? कास मर्द, और मल का भेदन करता है। कुसुम्भ वृक्ष उष्णम अम्लम कौसुम्भम गुरुपित्तकरम सरम। कुसुम्भ के पत्तों का शाक रुक्ष होता है, उष्णवीर्य, अम्ल रस, गुरु देर से पचने वाला, पित्तकारक और सर होता है, ठीक है। उसके बाद आता है सरसों के पत्तों का शाक। गुरु उष्णम सार सारशपम बद्ध वीणमूत्र सर्वदो सर्वदोषकृत। सरसों तो आपने सुना होगा, कुछ गुरु होता है, उष्णवीर्य, स्वाद में अम्ल, पाचन में गुरु, मलमूत्र की रुकावट को डालने वाला और त्रिदोष कारक होता है। उसके बाद है बाल मूली। मूली के बारे में आपने सुना होगा, रेडिश, ठीक है। तो मूली के अलग अलग है कि जो मूली छोटी रहती है उसके अलग गुण है और बड़ी पकने के बाद उसके अलग गुण है, ठीक है। तो बाल मूली कैसे होती है? यद बालम अव्यक्त रसम किंचित क्षारम सतिक्तकम तन्मूलकम दोषहरम लघु सउष्णम नियच्छितम नियच्छति। गुल्म काश क्षय श्वास व्रण नेत्र गलामयान स्वर अग्निसादो उदावर्त पिनसाश्च। तो क्या होती है मूली? कच्ची वाली, अव्यक्त रस वाली होती है, कुछ खारापन लिए होती है, तिक्त रस होती है, तीनों दोषों का नाश करती है, इसलिए कच्ची वाली मूली खानी चाहिए, ठीक है। लघु उष्णवीर्य होती है, गुल्म काश क्षय श्वास व्रण नेत्र विकार कंठ विकार ज्वर अग्निमंद उदावर्त और पीनस रोगों को नष्ट करती है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के डिसीज, डाइजेस्टिव सिस्टम के डिसीज, इन सबको कौन ठीक करता है? बाल मूली, ठीक है। और जो वृद्ध मूली होती है वो कैसी होती है? महत पुनः रसे पाके च कटुकम उष्णवीर्यम त्रिदोषकृत गुरु अभिसंधि च। बड़ी वाली मूली रस और विपाक में कटु होती है, उष्णवीर्य तीनों दोषों को बढ़ाने वाली, देर से पचने वाली और अभिसंधि होती है, ठीक है।
तो जो बाल मूली होती है वो तीनों दोषों का नाश करने वाली होती है और जो वृद्ध मूली होती है तो तीनों दोषों को कारक बढ़ाने वाली होती है। इसलिए मूली को ज़्यादा पकने के बाद या फिर पुरानी होने के बाद नहीं खाना चाहिए, ठीक है। फिर है स्नेह सिद्ध मूली का शाक। अगर हमको मूली को अगर स्नेह में सिद्ध करते, घी तेल में पकाए, उसके बाद क्या होगा? स्निग्ध सिद्धम तदपि वातजित। बड़ी मूली को घी में भली भांति पका लिया जाए तो वह वातनाशक होती है, ठीक है। नॉर्मली बड़ी वाली मूली तीनों दोष को बढ़ाने वाली होती है, लेकिन अगर हम उसको स्नेह में पाक करेंगे तो वात का नाश करने वाली होगी। फिर है सूखी सूखी मूली का शाक। वात श्लेष्म हरम शुष्कम सर्वम। सुखाई गई सभी प्रकार की मूलियाँ वात कफ का नाश करती है। कच्ची मूली कैसी होती है? आमम तु दोषलम। सभी प्रकार की कच्ची मूलियाँ वात आदि दोष कारक होती है। सूखी हुई मूली वात कफ का नाश करने वाली होती है, कच्ची वाली वात आदि दोषों को बढ़ाने वाली होती है। बाल मूली तीनों दोष को शमन करने वाली होती है, वृद्ध मूली तीनों दोष को बढ़ाने वाली होती है। फिर है पिंडालू आदि कंद। कटु उष्ण वात कफा कफहा पिंडालू पित्तवर्धनम। यह कुछ कटु उष्णवीर्य और पित्त को बढ़ाने वाली होती है, ठीक है। इसके बाद है कुठेरक आदि शाक। कुठेरक सिगरु सुरस सुमुखा सूरीभूस्तृणम फणिजक अर्जक जंबीर प्रभृति ग्राही शालनम विदाही कटुरुक्ष उष्णम हृदयम दीपन रोचनम द्रक शुक्र क्रमी हृद तीक्ष्णम दोषोत्क्लेशकरम लघु, ठीक है। तो क्या क्या है इसमें? कुठेरक, शिग्रु, सुरस, सुमुखा, असुरी, भूस्त्रण, फणिजक, अर्जक, जंबीर आदि पत्तों के शाक, ये सब क्या होते हैं? उत्तम होते हैं। विदाहकारक, स्वाद में कटु, रुक्ष, उष्ण वीर्य वाले, हृदय के लिए हितकर, अग्नि को बढ़ाने वाले और रुचिकारक होते हैं। दृष्टिनाशक, शुक्र कृमिनाशक और ये गुण में तीक्ष्ण वात आदि दोषों को उभारने वाले और पाचन में लघु होते हैं, ठीक है। फिर है सुरसा का शाक। हिदमा कास विश्वास पार्श्व रुख पुति गंधहा। हिचकी हिक्का मतलब जो हिकअप्स होती है ना वो, कास, विश्वविकार, श्वास और पार्श्वशूल और मुख दुर्गंध में कौन अच्छा होता है? सुरसा का शाक। और सुमुख आदि तुलसी के शाक, मतलब जो तुलसी है ना उसके अलग अलग भेद है, वो कैसे होते हैं? सुमुखो न अति विदाही गर शोफहा, अधिक विदाह कारक नहीं होते, मतलब बर्निंग नहीं करती है, दूषी विष और शोथ को नाश करती है। शोथ मतलब स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन। हरा धनिया, आद्रिका तिक्त मधुरा मूत्रला न च पित्तकर। छोटा थोड़ा क्या होता है, थोड़ा तिक्त और मधुर रस होता है और मूत्रल और पित्त विकार, पित्त कारक नहीं होता है, ठीक है। तो क्या होता है, जो हरा धनिया तिक्त मधुर रस होता है, मूत्रल होता है, लेकिन पित्त को शमन नहीं करता है, सॉरी पित्त कारक नहीं होता, मतलब पित्त का शमन करता है।
फिर है लहसुन, ठीक है, लहसुन के बारे में तो आपने सुना होगा। लहसुनो ब्रश तीक्ष्ण उष्ण कटु पाक रस सर हृदय केशो गुरु वृक्ष स्निग्धो रोचन दीपन भग्न संतान कृत बल्यो रक्त पित्त प्रदूषण किलास कुष्ठ गुल्म अर्शो मेह कृमि कफ अनिला अनिला सहिद्मा पिनस श्वास कास हंति रसायन। नॉर्मली हम अगर देखें तो जो लहसुन है बहुत गर्म होता है, तो जितनी भी ठंडी चीज़ें मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड डिसीज़ है ना, उनमें अच्छा होता है। तीक्ष्ण उष्ण वीर्य है, विपाक में कटु है, सर है, हृदय के लिए और केस के लिए हितकर है, पाचने में गुरु होता है। वीर्यवर्धक, स्निग्ध, दीपन पाचन, अस्थि भग्न को जोड़ने वाला, मतलब जो फ्रैक्चर होता है ना बोन्स में, उसको जोड़ने वाला, बलवर्धक, रक्त पित्त को दूषित करता है, क्योंकि उष्ण तीक्ष्ण तो रक्त पित्त को तो दूषित करेगा। कौन कौन से डिसीज? किलास कुष्ठ स्किन डिसीज है, ठीक है। गुल्म, अर्श, प्रमेह, कृमि, कफ, वात विकार, वात और कफ का शमन करता है। हिचकी, पीना, श्वास, खांस, मतलब हिकअप, सर्दी, खांसी, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, इन सब में क्या करता है, इन सब का नाश करता है और रसायन होता है। उसके बाद है पलांडू, प्याज। पलांडू क्या था? पलांडू तदगुणान्यून श्लेष्मलो न अति पित्तल। लहसुन के कुछ कम गुण वाला होता है और कफ कारक होता है और पित्त कारक कम होता है, ठीक है। वो कफ का शमन कराता है, लेकिन एक कफ शामक, कफ कारक है और पित्त को भी बढ़ाता है, लेकिन थोड़ा कम बढ़ाता है। ग्रजनक, ठीक है, गाजर। कफ वात अर्शशाम पथ्य स्वेदे अभ्यवतो तथा तीक्ष्णो ग्रजनको ग्राही पित्तीनाम हितकृत हितकृत सह। कफ वात विकार अर्श में हितकर होता है, ठीक है। तो कफ और वात का शमन करने वाला होता है। अर्श के लिए हितकर है। व्रण शोथ आदि पर इसका लेप करने से स्वेदन, लेप करके स्वेदन किया जाता है। शाक बनाकर इसे खाया जाता है। गाजर का शाक तीक्ष्ण होता है, मल को बांधने वाला होता है, पित्तकारक नहीं होता। वात वात और कफ का शमन करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा पित्त को बढ़ाएगा, पित्तकारक नहीं होता है। नॉर्मली पित्त को नॉर्मल रखेगा, लेकिन वात और कफ का शमन करेगा। और गाजर का हम जो अर्श मतलब जो व्रण शोथ वगैरह हो रहे हैं उसके ऊपर लेप करते हैं, ठीक है। फिर है सूरण। दीपना शूरणो रुच्य कफग्नो विशदो लघु विशेषाद अर्श अर्शशा पथ्य। अग्निदीपक, रुचिकारक, कफ नाशक होता है, ठीक है। कफ को शमन करने वाला, विशद पिच्छिल मतलब चिपचिपापन को दूर करता है, लघु होता है और अर्श रोग में हितकर होता है। उसके बाद है भूकंद। भूकंदस्तु अति दोषला, दोषकारक और दोषवर्धक होते हैं अत्यंत। फिर है शाकों में उत्तरोत्तर गुरुता। पत्रे पुष्पे फले नाले कंदे च गुरुता क्रमात्। पत्र शाक से पुष्प शाक गुरु, इनसे अधिक गुरु फल शाक, फल शाक से गुरु नाल शाक और उससे भी ज़्यादा कंद शाक, ठीक है। तो पत्र से ज़्यादा कौन है? पुष्प, पुष्प से ज़्यादा फल, फल से ज़्यादा नाल और नाल से ज़्यादा कंद, ठीक है।
क्या होता है? गुरु होते हैं। उत्तम और अधम कौन है? सबसे श्रेष्ठ होता है वरा शाकेशु जीवंती सार्षपम तो अवरम परम। शाक वर्ग में सबसे ज़्यादा अच्छी कौन होती है? जीवंती का शाक उत्तम होता है और सरसों का शाक क्या होता है? अधम होता है। ठीक है, सबसे अच्छी क्वालिटी किसकी होती है शाक वर्ग में? जीवंती की, और सबसे कम सरसों की। तो यहाँ पे हमारा शाक वर्ग खत्म हो गया। तो इसमें हमको नॉर्मली कि कौन कौन सी चीज़ें हम शाक में लेते हैं, ये गुरुता वाला क्रम, सबसे श्रेष्ठ कौन है, सबसे अधम कौन है। नॉर्मली अगर शाक वर्ग आता है तो उसकी क्वालिटी से हम क्या लिखेंगे, कितनी चीज़ों के बारे में हम कुछ 5 नंबर में आता है तो 4-5 चीज़ों के बारे में हम डिस्क्राइब कर सकते हैं, पत्र वर्ग में से, फूल वर्ग में से, एक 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 ऐसे करके। ठीक है, तो आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.